नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand और मैं आपके साथ वंदना। क्या बिहार में फिर होगा खेला? क्या नीतीश कुमार फिर मारेंगे पलटी? ये सवाल इसलिए क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक ही गलती बार बार कर रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कभी पीएम नरेंद्र मोदी को मुख्यमंत्री बनाने लग जा रहे हैं तो कभी नीतीश कुमार की जुबान कुछ इस कदर फिसल रही है कि नीतीश कुमार 400 की जगह 4000 सांसदों की डिमांड कर बैठ रहे हैं। और एक गलती कोई बार बार कैसे कर सकता है, वो भी इतने बड़े पद पर बैठने के बाद। सवाल ये भी है कि दूसरी तरफ है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव जानते हैं कि नीतीश कुमार एनडीए के लिए चुनावी प्रचार कर रहे हैं, बावजूद इसके नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव हमेशा ये कह रहे हैं कि आप लोग नहीं समझ रहे हैं, इसके पीछे कोई बड़ा खेल है। बार बार तेजस्वी यादव से जब सवाल किया जा रहा है कि क्या नीतीश कुमार फिर से आपके पास आने वाले हैं, क्या नीतीश कुमार के मन में कोई दुविधा चल रही है, क्या नीतीश कुमार को कुछ परेशानी है, क्योंकि नीतीश कुमार बार बार गलती कर रहे हैं। तो इस पर तेजस्वी यादव कहते सुनाई दे रहे हैं कि चाचा जी भले तन से उधर हों लेकिन मन से चाचा जी हमारे साथ ही हैं। ये एक बार नहीं बल्कि तेजस्वी यादव ने बार बार ये बात कही है। ये बात सबसे पहले तेजस्वी यादव ने तब जोर देकर कहा था जब नरेंद्र मोदी को नामांकन करना था। तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी से नामांकन करने वाले थे, जिस दौरान कई वरिष्ठ नेताओं को वहां पहुंचना था। कई अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के नामांकन के दौरान वहां पहुंचे थे। उसके साथ यहाँ के सीएम यानी कि बिहार के सीएम नीतीश कुमार को भी वहां पहुंचना था। बिहार से भी आ, कई एनडीए के नेतागण वहां पहुंचे थे। एनडीए की अगर हम बात करें तो चिराग पासवान आजकल बड़े चेहरे बनते जा रहे हैं। चिराग पासवान भी नरेंद्र मोदी के साथ वाराणसी पहुंचे थे। चिराग पासवान के साथ साथ उनके चाचा पशुपति पारस भी वाराणसी में मौजूद थे जब नरेंद्र मोदी जो है वो नामांकन कर रहे थे। लेकिन उस दिन नीतीश कुमार वहां नहीं गए। हालांकि नीतीश कुमार ने कहा कि वो बीमार हैं, उन्हें परेशानी है, इसलिए वो वहां नहीं जा सके। और उस दिन बिहार में भी नीतीश कुमार ने कोई जनसभा को संबोधित नहीं किया था, कोई भी चुनावी रैली नहीं की थी। लेकिन उसी दिन तेजस्वी यादव ने ये बात कही थी कि नीतीश कुमार वहां कैसे चले जाते। आप देख लीजिए, नीतीश कुमार वहां इसलिए नहीं गए क्योंकि चाचा जी भले तन से उधर हो लेकिन चाचा जी का मन तो हमारे पास ही है। ये सारी बातें एक बार नहीं बल्कि बार बार तेजस्वी यादव दोहराते नजर आ रहे हैं। भले नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के प्रति अपना जो रुख है वो बदल लेते हैं। तेजस्वी यादव के साथ साथ लालू प्रसाद यादव, लालू परिवार पर बार बार नीतीश कुमार टिप्पणी कर देते हैं, लेकिन तेजस्वी ने आज तक एक बार भी नीतीश कुमार को लेकर कोई भी तीखी टिप्पणी या फिर कुछ ऐसा नहीं कहा है जिससे कि बाद में अगर तेजस्वी और नीतीश एक साथ आते हैं तो उनके बीच कुछ अनबन हो, कोई ऑकवर्ड जो वो मूवमेंट होता है वो उन दोनों के सामने हो जाए। खुद को तेजस्वी ऐसी कोई भी टिप्पणी करने से बचाते नजर आ रहे हैं जिससे कि बाद में नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जब साथ आए तो उन दोनों को कोई दिक्कत हो, क्योंकि तेजस्वी यादव जानते हैं कि वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से काफ़ी छोटे हैं। तेजस्वी हो या फिर लालू परिवार का कोई भी सदस्य हो, यहाँ तक कि तेज प्रताप यादव को कहा जाता है कि वो कुछ भी कहीं भी बोल जाते हैं, वो नहीं सोचते कि वो आ, कितने बड़े पद पर हैं, उनका जो परिवार है वो राजनीति में कितना एक्टिव है। तेज प्रताप यादव बिना सोचे समझे कुछ भी बोल और कुछ भी कर जाते हैं, लेकिन इस बार तेज प्रताप यादव भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कुछ कहने से पीछे हट रहे हैं। यहाँ तक कि तेज प्रताप यादव को चुनाव प्रचार के लिए भी मैदान में लालू परिवार ने नहीं उतारा है। तो एक तरफ जहां तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के प्रति अपना रुख जो है वो सॉफ्टनेस के साथ चल रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार भी कई बार ऐसी गलती कर बैठ रहे हैं जिससे अब ये चर्चाएं शुरू हो गई हैं कि क्या नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव कोई बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं। क्योंकि जब तेजस्वी यादव से ये पूछा जा रहा है कि क्यों आप बार बार ऐसा कुछ कहते हैं, क्यों आपका जो रवैया है वो अपने चाचा जी के प्रति, नीतीश कुमार के प्रति कुछ ऐसा नहीं है जिससे कि लगे कि आप उनसे नाराज़ हैं। आप बार बार कहते हैं कि चाचा जी भले तन से उधर हों लेकिन मन से तो हमारे पास ही। ऐसी बातें आप क्यों कहते हैं कि आपको लगता है कि विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार आपके साथ आ जाएंगे? तो उस पर तेजस्वी यादव कई बार कई मीडिया चैनल्स को इंटरव्यू देते समय ऐसा बात कह जाते हैं जिससे लगता है कि तेजस्वी यादव को मालूम है कि घूम फिर के चाचा जी उनके पास ही आएंगे। और ये बात इसलिए क्योंकि चाचा जी भी कई बार ऐसी गलती कर जा रहे हैं जिससे लग रहा है कि चाचा जी जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं। हाल ही में नीतीश कुमार ने अपना एक बयान भी दिया था, हालांकि उनकी जुबान फिसली थी और उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं, उनके मन में इच्छा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार सीएम बने। इसके पहले भी कई बार नीतीश कुमार ने एनडीए गठबंधन के सीट को लेकर भी कई बातें कही है कि एनडीए गठबंधन हम चाहते हैं कि 400 के जगह वो कई बार 4000 जैसे शब्द का इस्तेमाल कर जाते हैं, उनकी ज़ुबान फिसल जाती है और एक बार नहीं बल्कि कई बार ज़ुबान फिसलती है। तो क्या नीतीश कुमार भी चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी या फिर एनडीए गठबंधन की सरकार देश में ना बने और दोबारा से वो और राजद एक बार फिर से महागठबंधन की सरकार राज्य में बनाने के फिराक में है? क्या चाचा और भतीजा की कोई प्लानिंग है? ऐसी बातें इसलिए कही जा रही है क्योंकि सीएम नीतीश से भी बार बार गलती हो रही है और तेजस्वी यादव भी जो हैं वो चाचा के प्रति कुछ भी तीखी और बड़ी टिप्पणी करने से पीछे हटते, खुद को बचाते हुए दिखाई देते हैं और बार-बार एक ही बयान देते हैं कि चाचा जी भले ही तन से उधर हों लेकिन मन तो उनका हमारे पास ही है। चाचा ने जो हमें जिम्मेदारी दी है वो हम निभा रहे हैं। हमारा मकसद है भाजपा को हटाना और चाचा जी जब हमारे साथ थे तो उनका भी मकसद यही था कि किसी भी तरीके से भाजपा का खात्मा हो और भले उनके साथ कोई मजबूरी रही होगी, कोई भी दिक्कत रही होगी जिस कारणवश वो उधर चले गए, लेकिन उन्होंने जो हमें सिखाया, जो जिम्मेदारी दी, वो जिम्मेदारी उनका भतीजा पूरा करेगा। और ये कहने वाला कोई और नहीं बल्कि वो तेजस्वी यादव रहते हैं जिनका साथ छोड़कर एन मोमेंट पे नीतीश कुमार एनडीए में चले जाते हैं और एनडीए में जाने के बाद चुप भी नहीं रहते हैं। लालू परिवार को बार बार घेरते हैं। लालू प्रसाद यादव के संतान पर भी बार बार नीतीश कुमार की टिप्पणी आती है, लेकिन बावजूद इसके तेजस्वी यादव हो, मीसा भारती हो, रोहिणी आचार्य हो या फिर खुद लालू प्रसाद यादव ही क्यों ना हो, बार बार नीतीश कुमार को लेकर इनका जो बयान रहता है वो कुछ ऐसा रहता है कि उन्हें मालूम है कि एक समय के बाद नीतीश कुमार उनके पास आएंगे और बोलेंगे कि देखिए हम उनके साथ तो थे लेकिन उनके लिए चुनाव प्रचार हमने ठीक ढंग से नहीं किया। आप जानते ही हैं कि उनके साथ अगर हम हैं तो चुनाव प्रचार करना होगा, लेकिन आप आप ये भी सुने होंगे कि 400 की जगह हम 4000 सीट कभी जितवा रहे थे उन लोगों को, तो कभी पीएम से उनको सीएम की कुर्सी पर लाने की बात कर दे रहे थे। ऐसी बातें नीतीश कुमार कहेंगे और फिर से राजद के साथ आ जाएंगे। ऐसी तमाम चर्चाएं इसलिए चल रही हैं क्योंकि एक तरफ नीतीश कुमार बार बार ऐसी गलती कर बैठ रहे हैं जिससे ऐसा लग रहा है कि 4 जून के बाद बिहार में कोई खेला हो सकता है, क्योंकि आगे अगले साल साल 2025 में बिहार में विधानसभा चुनाव भी होने हैं और ऐसे में दूसरी तरफ तेजस्वी यादव का भी जो बयान सामने आता है वो भी दर्शाता है कि उन्हें भी लगता है कि चाचा जी उनके पास वापस लौट कर आएंगे और एक बार फिर से महागठबंधन की सरकार बिहार में बनेगी। बाकी होगा क्या ये तो समय बतलाएगा। जो चर्चाएं चल रही हैं वो आप तक पहुंचाने का हमारा काम था। आप उस पर क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं, हमने पूर्णिया में घर ले लिया है।
पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.